असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब अलहम्दुलिल्लह आप सब खैरियत से होंगी आज रेरा और मटर की सबजी बनेगी इसके लिए एक रेला काटके रखी हुए हैं यह प्याज और लैसुन इसका पेश्ट बनाएंगे यह उबली हुई मटर है यह प्याज तलने के लिए और साथ ही मैं मटर पुलाव भी बनाएंगे यह पुलाव के लिए मसाला है इसको इसको पीशेंगे और यह पुलाव बगानने के लिए हैं और यह मटर है आई यह बनाते हैं मटर पुलाव और मटर करेले तो इसके लिए पहले उकर में पानी डालेंगे पानी डालने के बाद करेला उकर में डाल देंगे और इसमें नमक भी डालेंगे इन नमक डाल दिया अब इसमें पेशन भी डालेंगे यह बेशन एक चमची पेशन डालना है ज्यादा बेशन नहीं डालना है करेलो में अब देखना इसके क्या है करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे और जो करेला खाता भी नहीं है वो खाना सीख जाएगा अब इसको एक सीटी तक आने तक उबालेंगे जब तक करेले उबल रहे हैं तो लाव यहां पर बना लेते हैं लाव के लिए उपर में तेल डालेंगे झालेंगे